हेलो फ्रेंड, welcome. तो आज इंटमेड आप लोगों को Aeromont B Tablet के बारे में बताने वाला हूँ। Aeromont B Tablet को बाइलसटीन 20 एमजी और मोंटेलुकास्ट 10 एमजी दवाओं को Aristo pharmaceutical private limited company द्वारा बनाया गया है। यह दवा मुख्यतः एलर्जी की समस्या को दूर करने हेतु उपयोग की जाती है। Aeromont B Tablet के उपयोग। एरोमोंट बी दवा को नाक बहने, नाक रुकने, अधिक छींक आना, आंखों में जलन, आंखों से पानी आने, मौसमी एलर्जी होने, खुजली और सूजन होने जैसे रोगों में उपयोग कर सकते हैं। इस दवा को मौसमी बुखार और एलर्जी राइनाइटिस में भी उपयोग किया जा सकता है। यह दवा हमारी देह में उपस्थित एलर्जी के लक्षणों को पैदा करने वाले पदार्थों की मात्रा को कम करके हमारे शरीर को राहत पहुंचाने का कार्य करती है। यह दवा अस्थमा के लक्षणों को भी कम करने में उपयोग की जाती है। Aeromont B Tablet कैसे काम करती है? यह दवा दो दवाओं के मिश्रण से बनी है, जिनका नाम है बाइलसटीन और मोंटेलुकास्ट। ल्यूकोट्रियन नामक एक रासायनिक संदेशवाहक के कार्य में बाधा पैदा करके एलर्जी के लक्षण को दूर करने और अस्थमा से राहत पाने के लिए शरीर के वायुमार्गों में सूजन को कम करने में मदद करती है। इसके अलावा इस दवा में मौजूद बाइलसटीन, जो कि एक एंटीहिस्टामाइन दवा है, यह हमारे शरीर में मौजूद केमिकल मैसेंजर, जिसको हम हिस्टामाइन कहते हैं, के प्रभाव को कम करके हमें एलर्जी के लक्षण से राहत प्रदान करती है। Aeromont B Tablet किन रोगों में उपयोग होती है? मौसमी एलर्जी, नाक बहना, आंखों से पानी आना, खुजली, आंखों में जलन। Aeromont B Tablet के दुष्प्रभाव साइड इफेक्ट। किसी भी दवा के दुष्प्रभाव होना एक आम बात है। इसी तरह इस दवा के भी कुछ सामान्य दुष्प्रभाव हैं। दुष्प्रभाव अगर सामान्य रहे तो चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। अगर हम नियमित रूप से डॉक्टर के निर्देशानुसार दवा लेते रहेंगे तो यह सामान्य दुष्प्रभाव अपने आप ही कम होकर खत्म हो जाएंगे। लेकिन अगर दुष्प्रभाव असामान्य हो, अर्थात लंबे समय तक दुष्प्रभाव कम ना हो या ज़्यादा दुष्प्रभाव होने लग जाए, तो हमें स्थिति बिगड़ने से पहले डॉक्टर के सलाह करनी चाहिए। एरोमोंट बी के निम्नलिखित दुष्प्रभाव हो सकते हैं: चक्कर आना, सिर दर्द, थकावट महसूस होना, मितली आना। Aeromont B का सेवन कैसे करें? सामान्यतः इस दवा को हम बिना तोड़े, कुचले या चबाए हम इसको निकल कर सेवन कर सकते हैं। एक व्यस्त के लिए दिन में एक बार एक टेबलेट को खाने से पहले या बाद में लिया जा सकता है।
लेकिन बेहतर रहेगा कि दवा को हम दैनिक रूप से तय समय पर ही सेवन करें। Thank you for watching. Please subscribe करें ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले इस तरह का वीडियो आप तक पहुंचा सकूं और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दे ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले। लाइक शेयर करें। थैंक यू दोस्तों।